आपदा में अवसर, इसका जीता जागता उदाहरण है एक चाय वाला। चाय वाला बोलने पर आप एमबीए चाय वाले के बारे में मत सोचने लगिएगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं एमबीए चाय वाले की नहीं, बल्कि नागपुर के डॉली चाय वाले की बात। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. Dolly chaiwala जो अपने हेयर स्टाइल, कपड़े और केटीएम बाइक की वजह से मीम्स की दुनिया में फेमस हो गया। और अभी डॉली चाय वाले की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि microsoft के को फाउंडर BillGates ने डॉली चाय वाले से मुलाकात की। डॉली चाय वाले BillGates को नहीं जानता था, उसने सिर्फ लगा कि विदेशी व्यक्ति आया है तो उसे चाय पिला देता हूँ। समाचार एजेंसी एएनआई के साथ बातचीत में डॉली चायवाले ने बताया कि BillGates ने कहा था कि वाओ डॉली की चाय। चाय वाले ने आगे बताया कि BillGates मेरे पीछे ही खड़े थे, मैं अपने काम में व्यस्त था और मैंने उनसे ज्यादा बात भी नहीं करी। इसके बीच ही पता चला है कि सदर इलाके में पुराने वीसीए स्टेडियम के पास सड़क किनारे अपनी चाय की दुकान लगाने वाले डॉली चाय वाले ने कहा कि अगले दिन जब मैं हैदराबाद से नागपुर लौटा तो पता चला कि मैंने किसे चाय पिलाई थी। उसने बताया कि वो चाय बनाने की ये स्टाइल साउथ फिल्मों से सीखा है। उन्होंने बताया आगे कि मैंने Bill Gates का शेयर किया हुआ वीडियो देखा, अब लग रहा है कि मैं नागपुर का डॉली चाय वाला बन गया हूँ। BillGates ने अपने Instagram अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया। इसमें देखा गया है कि BillGates ने डॉली चाय वाले से कहा कि वन चाय प्लीज। इसमें डॉली चाय वाला काफी अनोखे अंदाज में चाय बनाते हुए भी नजर आ रहा है। वीडियो को Instagram पे शेयर करते हुए BillGates ने लिखा कि भारत में हर जगह इनोवेशन की खोज की जाती है, आप जहां जाएंगे वहां इनोवेशन है, यहाँ तक कि एक सिंपल कप में भी इनोवेशन है। इस बीच संवाददाता ने डॉली चाय वाले से सवाल किया कि भविष्य में आप किसे चाय पिलाना चाहेंगे। इस पर उन्होंने कहा कि मैं नरेंद्र मोदी जी को चाय पिलाना चाहता हूं, अगर वो हमारे पास आएंगे तो मैं उन्हें पक्का चाय पिलाऊंगा। मैं चाहता हूं कि जीवन भर मैं सभी को मुस्कुराते हुए चाय पिलाता रहूं और हंसते रहूं और हंसाता रहूं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।